जी हाँ, वो भारतीय नौसैनिकों की खबर तो आप सभी को पता है कि कतर में इस वक्त बंधक है, जेल में है कतर के। उनको सजाए मौत सुनाई गई थी, जासूसी कर रहे थे, ऐसा ही कुछ आरोप लगाया था कतर की तरफ से। और उस पर जो हमारे विदेश मंत्रालय है उन तमाम लोगों की तरफ से बहुत सारी बातें कही गई थी कि हम छुड़वाएंगे, हम बातचीत कर रहे हैं, ये सब कुछ कहा गया था। आप सबको याद होगा, हमने वो खबर भी दिखाया था, चैनल पर हमारे गया था वो खबर। तो उस पर जो है एक नई जानकारी, एक नया अपडेट सामने आया है। विश्वगुरु जिनका दुनिया भर में डंका बजता है और हमें यकीन भी था कि हमारे विश्वगुरु जो हैं वो इन नौ सैनिकों को छुड़वा लेंगे। जी हाँ, वो इन नौ सैनिकों को छुड़वा लेंगे, वो भारत ले आएंगे, क्योंकि उन पर गलत एलिगेशन लगा है, गलत इल्जाम लगा है। लेकिन क्या हुआ तो चलिए आपको बताते हैं दैनिक भास्कर का ये खबर। दैनिक भास्कर की तरफ से क्या खबर छापी गई है और किस तरीके से जो है भारत सरकार के हित में फैसला हुआ है या नहीं हुआ है, क्योंकि यहाँ पर अगर बात की जाए तो भारतीय नौसैनिकों को सजाए मौत दी गई।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहर के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरका परस्तों की फ़िरका परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मॉब लिंचरों की मॉब लिंचिंग से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बर के बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वजह वाकिफ़ है, लेकिन ये देश से ही जुड़ी और देश के बाहर के अहकामात की ये ख़बर आप लोगों को सुना रहा हूँ। जो हमारे नौ नेवी ऑफिसर्स थे वहाँ पर कतर में वहाँ की जासूसी करते हुए रंगे हाथ पकड़े गए, जो इसराइल को बता रहे थे। ये काफ़ी पहले की खबर है, ये तकरीबन दो साल हो गए, आप लोगों को अच्छी तरह पता है। उसके बाद हमारे विदेश मंत्री नो और हमारे फेकू मंत्री बड़ी वो करे, हम छुड़ा लेंगे, उनके ऊपर झूठा इल्ज़ाम है, हम किसी तरीके से कतर से बात कर रहे हैं और ये आजकल में रिहा हो जाएंगे, ये हो जाएंगे। बड़ी देशवासियों को बड़ी होती, जबकि जो है सो इन्हों अपने आप इन्हों बोल लेते कि इनकी तोती पूरी दुनिया में बोलती, इन्हों जो बोलते वो सुनते, इनकी बात पे अमल करते, इन्हों बोल लेते और गोदी मीडिया बोलती जो सुने आप भी, इसलिए उसको रखा हूँ किस तरीके से उन्हें बयान कर रही थी, जबकि इनकी औकात, इनकी हैसियत आपको मालूम है। जब यहाँ पे कुछ नहीं है तो विदेश में क्या रहेगी, कोई भी क्यों मानेगा भाई, बताइए आप मेरे को, किसी को कोई फ़ायदा है?
कितना ये लोग गलत बोलते हैं, क्या बोलते हैं पता नहीं। बस बहरकेफ मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, आप लोगों को तो सच्चाई बताना, हकीकत बताना मेरा फ़र्ज़ है और मैं बताते हुए भी आ रहा हूँ, इसमें कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। बहरकेफ इन नेवी ऑफिसरों के ऊपर जिस तरीके से जासूसी करते हुए पकड़े गए थे, इनके ऊपर इनको जेल में डाल दिया गया था और हो सकता है ये लोगों को एक साल, डेढ़ साल, दो साल के अंदर छोड़ दिया भी जाता। रहम की जो मांग करे थे वो रहम की अपील को कबूल भी कर लिया जाता। आप बीच में जैसा ही इनो आए बेगू मंत्री आते ही कतर की हुकूमत ने नाराज़गी ज़ाहिर करते हुए वो लोगों को फांसी का आर्डर दे दिया। इनकी ये इज्जत है, यानी बताना ये चाह रहा हूँ मैं कि इनकी ये औकात है, इनकी ये हैसियत है, इनकी ये ये वजूद है, इनकी ये पहचान है। देश से हटके देश के बाहर इनको कोई नहीं पूछता, कोई वो नहीं करता। आप लोगों को पता है इससे पहले भी किस तरीके से फेंके थे इन्हों यूक्रेन और रशिया की जब जंग चालू हुई थी, इन्हों वो रुका रहे, रशिया से बात कर लिए, अब यूक्रेन पे हमला नहीं होगा, वो नहीं होगा बोले थे। उसके बाद मार के यूक्रेन को पूरी तरीके से तबाह ताराज और बर्बाद कर दिया और इसमें हमको खुशी भी महसूस हुई। उसकी वजह यूक्रेन हमेशा इस्लामी देशों की बर्बादी में आगे रहा, हमेशा अमेरिका का साथ दिया इसने, अमेरिका का लट्टू बन के था इसने। लेकिन जब इसकी फूट रही थी तो अमेरिका भी कुछ नहीं कर सका, रशिया के नाम पे नहीं आ सका। नहीं तो रशिया खुला बोल दिया था, मैं तेरे को भी ऐसी मारूंगा, तेरे को भी फिर ऐसी वो करूंगा, अगरचे तो बीच में आया अगरचे तो इनो जितना होता है इनो बैरूनी तरीके से कोशिश तो बहुत की थी ये जंग रुकवाने की, लेकिन नहीं रुकवा सके। लेकिन हमारी गोदी मीडिया किस तरीके से बयान करी थी ये जंग रुक चुकी है और रशिया मान चुका है, इसमें जो है सो हीरो का रोल इनो अदा करे, यानी ऐसे ही ये किस्सा भी हमारे नौ नेवी ऑफिसर है अपनी जान देकर वो कर रहे हैं, क्योंकि इनको फांसी की सज़ा हो चुकी है। उसकी वजह आप लोग अच्छी तरह जानते हैं, इन्हों बीच बीच में जाने से ये काम हुआ, नहीं तो इनके ऊपर रहम भी किया जा रहा था। हालांकि कतर की कैबिनेट ने बोल दी थी कि जो है सो जिस तरीके से इसके बीवी बच्चे और जो अपील करे माँ बाप, ज़ईफ़ माँ बाप और वो करे थे, तो ये लोग रहम के बारे में सोच रहे थे, इसलिए उठा के फाइल को रख दिए थे बाजू में। फिर जैसे ही इन्हों बीच में गई, ये मामला तूल पकड़ा, पकड़ते ही अहकामात जारी हो गए उधर विद इन थ्री डेज के अंदर कि इनको फांसी की सज़ा देना बहुत ज़रूरी है। अब इसके ज़िम्मेदार कौन है, यानी ये कब समझेंगे मेरे देशवासी?
ये देशवासी कब समझेंगे? इनके कब उतरेगा पर्दा, कब उठेगा पर्दा, कब इनका सामने से नकाब हटेगा और इनको समझ में आएगा अच्छा क्या है, बुरा क्या है। खैर, जो इन्हों सोचते सोचने दो, जो इन्हों जानते और बताना तो मेरा फ़र्ज़ है, मैं तो हर हाल में बताऊंगा। जो सच है, जो हकीकत है, वो तो बराबर बयान करूंगा। मेरे को अफसोस ये है, मेरे ये देशवासी थे, ये नौ नेवी ऑफिसर अपने देशवासी थे, इसलिए तकलीफ़ होती है, इसलिए हमने बड़ी कोशिश की इनको छुड़ाने की। हमने ये ओआईसी को भी इस बारे में बोला, हमने जिनसे हमारा राब्ता है उनको भी बोला कि किसी तरीके से इनको छोड़ दिया जाए, इनको माफ़ कर दिया जाए, इनकी पहली और आखिरी गलती समझकर जो पनिशमेंट देना था वो तो इतने साल से अंदर है, इतने टाइम से अंदर है, अब इनको माफ़ कर दिया जाए, इनको छोड़ दिया जाए। इसके ऊपर बातचीत चल रही थी और ये बहुत जल्द रिहा भी होने वाले थे, लेकिन इन्होंने बीच में तीस मार खा आके जो है सो पूरा खाना ख़राब कर डाले, पूरा बर्बाद करके रख डाले। अब इसके ज़िम्मेदार समझ में आया अगरचे ये गोदी मीडिया और ये हमारे फेंकू मंत्री के अलावा ये हमारे जो वज़ीर ख़ारजिया है उन्होंने ये चीज़ के ज़िम्मेदार है ये। लेकिन हमारे देशवासी ये चीज़ अगरचे समझते अगरचे तो हमारे देश के ये हालात ही नहीं होते। आज ये जो कुछ भी हालात है इसके हम भी बराबर के शरीक हैं। क्यों नहीं? क्योंकि हमने ऐसे लोगों के ऊपर एतबार किया, ऐसे लोगों के ऊपर भरोसा जताया जो कि अपने आप में <laughs> काबिल तहसीन और काबिल तारीफ़ है, जो कि अपना नाम खुद सही तरीके से नहीं बता सकते। हम उनके ऊपर भरोसा किया, ये उसका सिला मिल रहा, उसका हदिया मिल रहा हमको, उसका गिफ्ट मिल रहा हमको, जो कि ये बराबर जब तक सही फैसला नहीं करेंगे ये मिलता रहेगा और इसके ज़िम्मेदार हम खुद रहेंगे। क्योंकि किस तरीके से हमको ये अजियतें झेलनी पड़ रही है, तकलीफ़ें उठानी पड़ रही, ये महंगाई, ये बेरोज़गारी, ये इकोनॉमी जिस तरीके से हमारे देश की जो थू थू दुनिया में हो रही है, इतना बड़ा देश रहते हुए नौ नेवी ऑफिसरों को नहीं छुड़ा सका, यानी ये सोचने वाली बात हो गई। अब दूसरे दूसरे ममालिक भी ये बात कर रहे हैं कि इनकी ये औकात है, ये पहचान है इनकी, ये वजूद है इनका, यानी वाकई शर्म की बात है ये। वो लोग करे गलत, ठीक है, इनके पास सबूत है, ठीक है, लेकिन फिर भी माफ़ कर देना चाहिए था और माफ़ भी किया जा रहा था। लेकिन ये लोग जिस तरीके से अपनी वो दिखाए, शान पत्ती दिखाए, ये महंगा पड़ा, इसीलिए इनको मुंह की खानी पड़ी और इसके ज़िम्मेदार ये लोग हैं। ये तीन चार जने हैं जो अब अब आप लोगों को फैसला करना है, लेकिन इंशाअल्लाह हिम्मत हारने की वो नहीं है। हमने फिर एक मरतबा कोशिश करने के लिए फिर मेल करवाया है, देखते हैं क्या होता है। आप लोग भी दुआ कीजिए, क्योंकि हमारे देशवासी है, जितना चाहे हम कोशिश तो करेंगे, चाहे इन्हों हमारे साथ बुरा सोचने दो, बुरा करने दो, लेकिन हम हमारे देशवासियों की बराबर हर सतह पे मदद करेंगे, उनके लिए दुआ करेंगे, उनके लिए कोशिश करेंगे कि वो लोग आज़ाद भी हो जाए और खुश खुर्रम रहे सारे देशवासी। बहरकैफ मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए और अपने इस भाई को भी दुआओं में याद रखिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।